दोस्तों, गर्मियों की हर परेशानी को चेहरे से ख़त्म करने के लिए दही में सिर्फ दो चीज़ें अपने चेहरे पर मिलाकर लगातार लगाते रहिए, आपके चेहरे की हर परेशानी तेज़ी से ख़त्म होगी। टैनिंग की समस्या आपके चेहरे पे बिल्कुल भी नहीं होगी और दोस्तों मुहासे की समस्या भी आपके चेहरे से कोसों दूर रहेगी। दोस्तों आज की ये जो रेमेडी मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ ना, बहुत ही यूजफुल रेमेडी है चेहरे को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज करने के लिए, साथ ही साथ चेहरे से एक्सेस ऑयल की परेशानी को ख़त्म करने से और आपके चेहरे पे जितनी भी एक्ने, Pimple या फिर किसी भी तरह के मुहासे वगैरह की परेशानी है उसको चेहरे से हटाने के लिए। तो दोस्तों ये रेमेडी आपके चेहरे की जो रंगत है उसको भी निखारेगी, चेहरे को ब्राइट करेगी और दोस्तों आपकी स्किन अगर बहुत ज़्यादा लूज हो चुकी है तो स्किन को काफ़ी तेज़ी से ये टाइट करने में भी आपकी काफ़ी अच्छी मदद करेगी। तो चलिए दोस्तों इस रेमेडी को हम किस तरीके से रेडी करेंगे और किस तरीके से इसका एप्लीकेशन करना है दोस्तों, इसके लिए प्लीज आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए एक लाइक इस रेमेडी को जरूर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की इस रेमेडी को बनाना। दोस्तों सबसे पहले आपने क्या करना है, इस रेमेडी को बनाने के लिए
एक चम्मच दही लेनी है जिसमें बहुत ही अच्छी मात्रा में लैक्टिक एसिड होता है जो कि बहुत ही अच्छे से हमारी स्किन को क्लीन करता है। पोर्स में छिपी गंदगी को काफ़ी अच्छे से निकालने में ये हमारी बहुत ही अच्छे से हेल्प करता है। साथ ही साथ दाग धब्बे या फिर किसी भी तरह की टैनिंग, कालापन चेहरे पर है उसको हटाता है, आपके चेहरे को फेयर करने का काम करता है। साथ ही साथ आपके चेहरे पे कील मुहासे की समस्या को ख़त्म करता है। इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे का जो ग्लो है वो तेज़ी से करना शुरू हो जाता है। अब दोस्तों नेक्स्ट आपने इसमें जो डालना
एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी का पाउडर ले लेना है जो आपकी ड्राइनेस को काफ़ी तेज़ी से स्किन से हटाती है और दोस्तों आपकी स्किन से एक्सेस ऑयल की परेशानी, ओपन पोर्स की समस्या को काफ़ी तेज़ी से ख़त्म करती है। इसके साथ साथ कील मुहासे इसके इस्तेमाल से काफ़ी तेज़ी से ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं और दोस्तों आपके चेहरा जो है इसके इस्तेमाल से काफ़ी शाइन करना भी शुरू कर देता है। साथ ही साथ दोस्तों अगर टैनिंग वगैरह आपके चेहरे पर है तो काफ़ी तेज़ी से टैनिंग को भी ये आपके चेहरे से हटाती है। नेक्स्ट आपने क्या करना है दोस्तों, बीट रूट का पाउडर आपने लेना है। एक चम्मच बीट रूट का पाउडर इसमें आपने डालना है जो कि स्किन को काफ़ी अच्छे से ग्लोइंग करेगा, स्किन को शाइनी बनाएगा, स्किन की रंगत को निखारेगा और दोस्तों आपके चेहरे को बहुत ही अच्छे से ये मॉइस्चराइज करेगा। आपके चेहरे पे जितना भी कालापन है ना दोस्तों, इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे का कालापन, टैनिंग, दाग धब्बों की समस्या काफी तेजी से हटेगी स्किन से। नेक्स्ट दोस्तों आपने क्या करना है दोस्तों, इसमें रॉ मिल्क का आपने इस्तेमाल करना है। रॉ मिल्क के साथ में आपने इसको अच्छे से एक पेस्ट बना लेना है। रॉ मिल्क आपकी स्किन पर बहुत ही अच्छा एक क्लेंजर का काम करता है जो पोर्स की छुपी गंदगी को काफी तेजी से स्किन से खत्म करता है। स्किन पे जितना भी दोस्तों कालापन है या फिर दाग धब्बों की समस्या है ना, इसके इस्तेमाल से तेजी से स्किन से खत्म होना शुरू हो जाती है और स्किन बहुत ही ग्लोइंग और निखरी निखरी नजर आना शुरू हो जाती है। कच्ची दूध के इस्तेमाल से दोस्तों आपके चेहरे की रंगत काफ़ी तेज़ी से निखरना भी शुरू हो जाती है। स्किन अगर बहुत ज़्यादा डल हो चुकी है, कालापन स्किन पर है, तो ये आपके चेहरे को चमकदार बनाती है और चेहरे की जो शाइन है उसको काफ़ी तेज़ी से बढ़ाता है। अब दोस्तों आपने क्या करना है, आधा चम्मच यहाँ पर आपने हनी डालना है। हनी आपकी स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज करता है, स्किन की ड्राइनेस को ख़त्म करता है और दोस्तों आपकी ढीली स्किन को टाइट करने में आपकी हेल्प करता है। साथ ही साथ दोस्तों आपकी स्किन पे एजिंग साइन की प्रक्रिया को काफ़ी तेज़ी से ये हटाता है। अगर बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हैं, डार्क सर्कल वगैरह स्किन पर है तो वो आपकी परेशानी स्किन से ख़त्म होती है। दोस्तों अब आपने क्या करना है, इन सबको बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद अपने फेस पर इसको फेस वॉश करने के बाद इस्तेमाल करना है। आपने फेस को अच्छे से वॉश करेंगे, उसके बाद इसका इस्तेमाल अपने चेहरे पर करेंगे। सारे फेस पे इसका अच्छे से आपने लगाने के बाद आपको 10 से 15 मिनट इसको अपने चेहरे पर छोड़ देना है लगाकर। आप चाहें तो लगाने के बाद इसकी हल्के हल्के हाथों से मसाज दे सकते हैं ताकि इसका रिजल्ट आपके चेहरे पे अच्छा मिले और इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे का ग्लो काफ़ी तेज़ी से बढ़े। तो आपने अच्छे से मसाज देने के बाद दोस्तों क्या करना है, इसको अच्छे से सूखने के लिए छोड़ देना है। हो सकता है दोस्तों आपका ये जो पैक है अच्छे से ड्राई ना हो, क्योंकि हनी का भी इसमें इस्तेमाल किया है, नहीं तो ये हल्का हल्का ड्राई हो जाएगा दोस्तों। आप 10 से 15 मिनट इसको लगेंगे सूखने में। इतनी देर में आप अपने चेहरे पर इसको लगाकर छोड़िए। उसके बाद जब दोस्तों अपने चेहरे को आप वॉश करेंगे तो बहुत ही आपको अपनी स्किन जो है सॉफ्ट और स्मूथ नज़र आना शुरू हो जाएगी। चेहरे का कालापन पहले यूज से ही ख़त्म नज़र आएगा। और दोस्तों धीरे धीरे इस पैक का इस्तेमाल डेली आप गर्मियों में अपने चेहरे पर करेंगे तो आपके चेहरे पे कील मुहासे और एक्सेस ऑयल की परेशानी भी आपके चेहरे पर नहीं बनेगी। तो दोस्तों मेरे कहने से इस रेमेडी को अपने चेहरे पर जरूर इस्तेमाल करके देखिएगा, बहुत ही बेस्ट रिजल्ट आपकी स्किन पर इसके मिलेंगे अगर इसका रेगुलर अपने चेहरे पर इस्तेमाल करेंगे। एक वीक आप इसका इस्तेमाल करके देखिए और इसकी जो रिजल्ट है ना वो दोस्तों आप खुद मेरे साथ में शेयर करेंगे, गजब के रिजल्ट आपकी स्किन को इसके मिलेंगे।